This video sponsored by Mobiclasses app. UP board कक्षा 10, 11, 12 के छात्रों के लिए खुशखबरी। इंस्टॉल कीजिए Mobiclasses app, जहां आपको मिलेंगे फ्री एमिनेट एनिमेटेड लेसन्स और पिछले ईयर्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर और मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चन, एक्सरसाइज और ये सब फ्री टू डी वीडियोज में। तो अभी इंस्टॉल कीजिए Mobiclasses app को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कब से आप लोगों के जो फॉर्म हैं, सस्पेक्ट हैं जिन छात्रों के, वो वेरीफाइड होना स्टार्ट हो जाएंगे। कुछ छात्रों के verify भी होना शुरू हो गए हैं और कुछ छात्रों के हो रहे हैं। तो सारी डिटेल्स इस वीडियो में है। साथ ही बताने वाले हैं कि scholarship कब तक आ जाएगी आप लोगों की। तो सारी सारा कुछ क्लियर। और कुछ चैनल्स पे जो बताया जा रहा है कि 2019 की scholarship आ रही है, क्या वो सच है या झूठ, सारा कुछ इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। तो आप वीडियो पे अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों देखिए आपके सामने प्रूफ है, धीरे धीरे सभी स्टूडेंट्स के जो हैं फॉर्म वो verified recommended by district scholarship committee द्वारा verify किए जा रहे हैं। इसको लेकर कोई कंसर्न नहीं है। देख लीजिए आप यहाँ पर डेट भी देख सकते हैं कि ये 19 तारीख की डेट में, यानी 19 दिसंबर 2019 को दोपहर बारह बज के पचपन मिनट और तीन सेकंड पर ये verify किया गया है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी द्वारा। तो जिन छात्रों के फॉर्म में कोई गलती नहीं थी, करेक्शन नहीं किया गया था छात्रों द्वारा, जो सही सही बिल्कुल फॉर्म भरे थे और जिनकी पहली करेक्शन डेट आने के बाद भी कोई करेक्शन नहीं किया गया, उन लोगों के फॉर्म, उन छात्रों के फॉर्म अब वेरीफाइड होने लगे हैं। लेकिन जिन छात्रों के फॉर्म में कोई ना कोई गड़बड़ी रही है, किसी न किसी वजह से सस्पेक्ट रहे हैं उनके फॉर्म, तो उनके अभी तक वेरीफाइड नहीं हो पा रहे हैं, तो वो छात्र परेशान हैं। तो देखिए परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। अगर आपने करेक्शन किया था, जो कि पहली करेक्शन डेट आई थी 20 से 30 नवंबर, तो आपके दिसंबर लास्ट तक वो वेरीफाइड हो जाएंगे। और अगर नहीं होते हैं तो जो ये करेक्शन डेट चल रही है 28 दिसंबर लास्ट डेट है इसकी, तो इसको लेकर आपको परेशान नहीं होना है। जनवरी मिड तक यानी 15 जनवरी तक आप लोगों के फॉर्म वेरीफाइड कर दिए जाएंगे मेरी डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से, और साथ ही scholarship आना शुरू हो जाएगी 24 या 25 जनवरी से। तो आप लोगों को परेशान नहीं होना है। हाँ, अगर आपके फॉर्म में कोई गड़बड़ी थी तो करेक्शन करना ज़रूरी था। तो जिन छात्रों ने करेक्शन कर लिया है उसके बाद भी उनके Status में अभी वही दिखा रहा है, तो वो परेशान ना हो, वो अभी तो वो परेशान ना हो, अभी वही चीज़ दिखाएगी, वही Status शो होगा जनवरी के मिड तक, यानी 15 जनवरी के आसपास सभी लोगों का verify हो जाएगा। तो जो आपने करेक्शन किया था वो चीज़ें सही होंगी, जब दोबारा से वेरीफाइड करके उसको वेरीफाइड कर दिया जाएगा। और कुछ छात्रों के वेरीफाइड हो रहे हैं लेकिन Status में उनका अभी भी पेंडिंग है, district scholarship committee show हो रहा है। तो चलिए मैं वो दिखा दूँ आपको।
यहाँ पर देखिए कुछ ऐसा मैसेज आता है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी की तरफ से कि your UP scholarship 2019-20 registration number, ये हमने हाइड किया है वो कुछ सिक्योरिटी रीजन से, verified by district scholarship committee, please log in H T T P scholarship dot U P dot N I C dot in and check your status. तो अगर आपके मोबाइल पे ये मैसेज आ गया है तो आप निश्चिंत हो जाइए कि आपका जो फॉर्म है वो वेरीफाइड हो चुका है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से। लेकिन Status में अगर नहीं शो हो रहा है और मैसेज आ चुका है तो आपको परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि Status अभी अपडेट नहीं किए गए हैं। अगर आपका मैसेज वेरीफाइड का आ गया तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आपका फॉर्म वेरीफाइड हो चुका है, ठीक है। और साथ ही कुछ चैनल्स पर ऐसा बताया जा रहा है कि 2019 की scholarship आने लगी है, और हमने भी जब वो वीडियो देखा, उसकी पड़ताल की, तो उसमें वो जो दिखाए गए थे पीएफएमएस का लाइव, तो उसमें दिखाए गए थे कि दो दो छात्रों का दिखाया गया ओबीसी और एक कैटेगरी का, तो उनकी जो क्रेडिट डेट है scholarship आने की वो तीन दस दो हज़ार उन्नीस दिखा रहा था, यानी कि तीन अक्टूबर। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि अक्टूबर में बहुत सारे रिन्यूअल स्टूडेंट्स की scholarship आई थी, तो अदर वीडियोज़ में अदर चैनल्स पर वही वीडियो दिखाई जा रही है और कहा जा रहा है कि 2019 की scholarship आना स्टार्ट हो चुकी है। तो आप लोगों को बिल्कुल भी बहकना नहीं, परेशान नहीं होना है, किसी की बातों में नहीं होना आना है। अभी जो है, हाँ 2019 की scholarship आई है, लेकिन वो केवल अक्टूबर में आई है रिन्यूअल वालों की, बाकी अभी scholarship नहीं आई है। दिसंबर में जो एससी स्टूडेंट्स की आई है वो पिछले ईयर की आई है, हम लगातार कह रहे हैं, उसकी इसका हमारे पास प्रूफ भी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और रही बात, हाँ ये जो आप लोगों का Status अभी वेरीफाइड नहीं हुआ है, तो देखिए 28 तक तो करेक्शन डेट है, उसके बाद से दिसंबर लास्ट से वेरीफाइड होना शुरू हो जाएंगे और मिड जनवरी तक आप लोगों के 15 जनवरी तक वेरीफाइड हो जाएंगे सभी के। तो आप लोग परेशान ना होइए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो आई पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।